जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Study Platform में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग घटना चक्र के आधुनिक भारत की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए कांग्रेस में नरम दल और गरम दल से रिलेटेड सवालों को देखने वाले हैं। इस वीडियो में मैंने दोस्तों घटना चक्र में जितने भी सवाल कांग्रेस में नरम दल और गरम दल से दिए गए हैं उनको मैंने कवर किया है। इससे पहले मैंने दोस्तों आधुनिक भारत की बहुत सारी वीडियो को बनाकर प्लेलिस्ट में डाल दिया है, तो अभी तक जिन लोगों ने उन सारे वीडियो को नहीं देखा है तो कृपया करके उसे जाकर देख लें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए आज के फर्स्ट क्वेश्चन के साथ इस डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, महात्मा गांधी के पदार्पण से पूर्व भारत में राष्ट्रीय आंदोलन की दिशा को निम्नलिखित में से किन अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं ने प्रभावित किया था? तो दोस्तों याद रखना है, पहला दिया गया है अठारह सौ अंठानवे ईस्वी के इटली अबिसिनिया युद्ध ने प्रभावित किया था दोस्तों, तो यह बात बिल्कुल सही है दोस्तों, प्रभावित किया था। इटली और अबिसिनिया, अबिसिनिया के बीच जो अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में युद्ध लड़ा गया था। चीन के बॉक्सर आंदोलन ने, यह भी बात बिल्कुल सही है दोस्तों। आयरलैंड के क्रांतिकारी आंदोलन ने, तो यह भी बात सही है दोस्तों। और रूस जापान के युद्ध में जापान की विजय ने भी जो है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं ने जो है राष्ट्रीय आंदोलन को क्या किया था दोस्तों, तो प्रभावित किया था। तो इसका सभी का सभी जो स्टेटमेंट दिया गया दोस्तों कथन, वो बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वन टू थ्री फोर यानी डी। अब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं दोस्तों। तो याद रखना है, भारत में राष्ट्रीय आंदोलन की दिशा को महात्मा गांधी के पदार्पण पदार्पण के पूर्व इटली अबिसिनिया युद्ध, जिसमें इटली की औपनिवेशिक शक्ति क्या हो गई थी दोस्तों, तो पराजित हुई थी। अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ एक के दौरान चीन में साम्राज्यवादियों के विरुद्ध चलाए गए बॉक्सर आंदोलन तथा रूस पर जापान की विजय, इन सब ने प्रभावित किया था। किंतु इसमें वर्ष उन्नीस सौ पाँच में जापान की रूस पर विजय का सर्वाधिक प्रभाव पड़ा, याद रखना है दोस्तों। जापान ने वर्ष उन्नीस सौ पाँच में जारशाही रूस को हराकर स्वयं को सैनिक दृष्टि से क्या कर लिया दोस्तों, एक शक्तिशाली यूरोपीय देश से श्रेष्ठ सिद्ध कर दिया। इससे इस मिथ्या भ्रम का निवारण हो गया कि गोरी जाति के लोग अजय हैं दोस्तों, यानी वे कभी हार नहीं सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, कांग्रेस के नरम दल के नेताओं की आंदोलन की पद्धति थी। तो याद रखना है दोस्तों, कांग्रेस के नरम दल के नेताओं की आंदोलन की पद्धति क्या थी दोस्तों, तो याद रखना है राजा वामबद्ध आंदोलन था दोस्तों, कांग्रेस के नरम दल के नेताओं की आंदोलन की पद्धति।
तो याद रखेंगे कांग्रेस के नरम दल के नेताओं की आंदोलन की प्रमुख पद्धति राजा वामबंध आंदोलन यानी कॉन्स्टिट्यूशनल एगिटेशन था दोस्तों इनका पद्धति, अर्थात प्रशासन में भारतीयों की भागीदारी की मांग तथा जनता में राजनीतिक जागरूकता उत्पन्न करना इनकी पद्धति का, इनकी पद्धति थी दोस्तों नरम दल की। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हुआ जिसके परिणाम स्वरूप नरम दल और गरम दल का उद्भव हुआ था? तो वह कौन सा आंदोलन था दोस्तों? स्वदेशी आंदोलन था। कब चलाया गया था? तो 1905 ईस्वी में चलाया गया था दोस्तों, लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में। तो स्वदेशी आंदोलन तथा विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार के बंगाल से बाहर प्रसार को लेकर कांग्रेस के उग्रपंथी तथा नरमपंथी धड़ों के मध्य मतभेद व्याप्त था। गरमपंथी आंदोलनकारी स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन को बंगाल तक ही सीमित न रखकर उसे देश के अन्य हिस्सों तक पहुंचाना चाहते थे। वे केवल विदेशी माल के बहिष्कार से ही संतुष्ट नहीं थे, बल्कि वे चाहते थे कि अंग्रेजी हुकूमत को किसी भी तरह का सहयोग न दिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अधिकतर नरमपंथी नेता थे। तो याद रखना है दोस्तों, अधिकतर जो नरमपंथी नेता थे वे शहरी क्षेत्रों से संबंधित थे। तो याद रखना है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बी। तो उदारवादी राजनीति एवं राजनीतिक भिक्षावृत्ति के युग में अधिकांश नरमपंथी नेता यथा दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, इनका नाम भी पूछा जाता है, दिनेश वाचा, वोमेश बनर्जी और सुरेंद्रनाथ बनर्जी आदि शहरी क्षेत्रों से संबंध थे। इस काल में कांग्रेस पर समृद्धशाली मध्यवर्गीय बुद्धिजीवियों का, जिनमें वकील, डॉक्टर, इंजीनियर, पत्रकार, साहित्यिक व्यक्ति सम्मिलित थे, का अधिकार था। उपाधियों और बड़े-बड़े पद इन लोगों के लिए आकर्षण रखते थे। कांग्रेस में आने वाले ये प्रतिनिधि बड़े-बड़े नगरों से आते थे और जनसाधारण से इनका कोई संपर्क नहीं था दोस्तों, याद रखेंगे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने 1904 में लगातार भारत को स्वशासन देने पर बल दिया था? तो वे थे दोस्तों दादा भाई नौरोजी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो डी। तो याद रखेंगे दोस्तों, दादा भाई नौरोजी ने भारत के लिए स्वशासन या स्वराज की मांग वर्ष 1904 में इंटरनेशनल सोसाइटी कांग्रेस में पहली बार रखी थी। याद रखना है, पहली बार कब रखा गया था? तो इंटरनेशनल सोसाइटी कांग्रेस में पहली बार दादा भाई नौरोजी के द्वारा स्वशासन या स्वराज की मांग रखी गई थी। वर्ष 1605 में कांग्रेस के बनारस अधिवेशन में अपने संदेशों में भी स्वशासन की बात कही थी दोस्तों, किसने? दादा भाई नौरोजी ने। वर्ष सोलह, उन्नीस सौ छह के कांग्रेस अधिवेशन में अपने अध्यक्षीय भाषण, क्योंकि 1906 के कांग्रेस, कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था दोस्तों, उसके अध्यक्ष कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी थे। तो उनमें उन्होंने क्या मांग की थी दोस्तों? तो स्वराज की मांग की थी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन उग्रपंथी नहीं था? तो याद रखना है दोस्तों, गोपाल कृष्ण जो गोखले थे दोस्तों, वो नरम दल के नेता थे, न कि उग्रपंथी थे। जबकि बाल गंगाधर तिलक, मदन लाल और उधम सिंह जो थे दोस्तों, जिन्होंने जनरल डायर को मारा था गोली उधम सिंह, वे सब ये जो थे दोस्तों वे गरम दल के नेता थे। तो गोपाल कृष्ण गोखले उदारवादी खेमे से संबंध थे। वह संभाव और मृदु न्यायप्रियता में विश्वास करते थे। उन्हें पूर्ण विश्वास था कि देश का पुनरुद्धार उत्तेजना के बवंडरों में नहीं हो सकता। वे साधन और साध्य दोनों की पवित्रता में क्या करते थे दोस्तों, विश्वास करते थे। नेक्स्ट है दोस्तों, इनमें से कौन उग्र राष्ट्रवाद के उल्लेखनीय नेताओं में से नहीं थे? तो याद रखना है दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले। और ये जो तीनों नाम है दोस्तों, लाल, बाल और पाल, याद रखना ये उग्र स्वभाव के माने जाते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन उग्र राष्ट्रवादी नेता नहीं था? तो याद रखना है दोस्तों गोपाल कृष्ण जो गोखले थे वे उग्र राष्ट्रवादी नेता नहीं थे, जबकि बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल और लाला लाजपत राय इन्हें उग्र राष्ट्रवादी नेता माना जाता है। नेक्स्ट है, किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर प्रार्थना, याचना तथा विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया? तो वे कौन थे दोस्तों? तो ऐसा कौन किए थे? तो याद रखना है दोस्तों बाल गंगाधर तिलक ने ऐसा आरोप लगाया था दोस्तों कि राष्ट्रीय कांग्रेस जो है प्रार्थना, याचना तथा विरोध की राजनीति कर रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं तो वर्ष 1906 के बाद भारतीय राजनीति में कांग्रेस के अंदर उग्रवादी दल के उदय के साथ साथ देश में क्रांतिकारी उग्रवादी दल का आविर्भाव हुआ। उग्रवादी विचारधारा के चार प्रमुख नेता थे, कौन कौन? बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष। इन नेताओं ने स्वराज प्राप्ति को ही अपना लक्ष्य बनाया। उन्हें उदारवादी नेताओं की तरह संवैधानिक दायरे के अंदर अपनी मांगे मनवाने में विश्वास नहीं था। तिलक ने कहा था, हमारा उद्देश्य आत्मनिर्भरता है, भिक्षावृत्ति नहीं। उन्होंने कांग्रेस पर प्रार्थना, याचना तथा विरोध की राजनीति करने का क्या लगाया दोस्तों, आरोप लगाया। नेक्स्ट है दोस्तों, किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विरुद्ध अनुनय, विनय और विरोध की राजनीति का दोष लगाया? तो ये सवाल एक बार फिर से पूछा जा चुका है दोस्तों, तो याद रखना है बाल गंगाधर तिलक तिलक ने जो है दोस्तों कांग्रेस पर यह आरोप लगाया था। नेक्स्ट है, कांग्रेस की प्रार्थना और याचना की नीति अंतोगत्वा समाप्त हो गई। तो यह समाप्त हो गई दोस्तों बाल गंगाधर तिलक के नेतृत्व में। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं दोस्तों। तो कांग्रेस नेतृत्व की आवेदन निवेदन नीति की असफलता ने देश के अंदर और खुद कांग्रेस के अंदर असंतोष पैदा किया। ब्रिटिश सरकार द्वारा लगातार कांग्रेस के प्रति अपनाई जाने वाली उपेक्षापूर्ण नीति ने कांग्रेस के युवा नेताओं जैसे बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल को अंदर से आंदोलित किया। इन युवा नेताओं ने उदारवादी नेताओं की राजनीति भिक्षावृत्ति में कोई विश्वास नहीं जताया। इन्होंने स्वराज प्राप्ति को अपना मुख्य लक्ष्य बनाया। बाल गंगाधर तिलक इस विचारधारा के क्या थे दोस्तों? तो अग्रदूत थे। उनके नेतृत्व में कांग्रेस की प्रार्थना और याचना की नीति समाप्त हो गई दोस्तों।
नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को किसने भीख मांगने वाली संस्था यानी बेगिंग इंस्टीट्यूट कहा था? तो किसने कहा था दोस्तों? तो बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी। ऐसे स्टेटमेंट जो है दोस्तों बीपीएससी में भी पूछे जा सकते हैं। तो जिन लोगों का bpsc 68, अ, bpsc, bpsc देने जा रहे हैं दोस्तों, तो ऐसे क्वेश्चन को आप ध्यान में रखेंगे। तो उग्र विचारधारा वाले नेताओं में ने कांग्रेस के बारे में नकारात्मक टिप्पणियां की। उनमें से एक बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को याचना संस्था या बेगिंग इंस्टीट्यूट की संज्ञा दी थी दोस्तों। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन गरमपंथियों के प्रभावाधीन आया था। तो कब आया था दोस्तों? तो 1906 के बाद जो है दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जो है दोस्तों गरमपंथियों के प्रभावाधीन आया था। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 1906। तो वर्ष 1906 के बाद भारतीय राजनीति में कांग्रेस के भीतर गरम दल का प्रभाव बढ़ा। गरम दल का नेतृत्व प्रमुख कांग्रेसी नेता बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष ने मिलकर किया। इन नेताओं ने स्वराज को अपना लक्ष्य बनाया। तिलक ने नारा दिया, स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर ही रहूंगा। बहुत बार ये सवाल पूछा जा चुका है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा नेता कांग्रेस के गरम दल से संबंधित था? तो याद रखना है दोस्तों कौन थे? तो याद रखना है दोस्तों अरविंद जो घोष थे दोस्तों वह कांग्रेस में गरम दल से संबंधित हैं, जबकि गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी और एस एस बनर्जी जो थे दोस्तों वो नरम दल के नेता थे। तो अरविंद घोष कांग्रेस के उग्रवादी विचारधारा अथवा गरम दल, अ, पक्ष के नेता थे। वे गरम दल के चार स्तंभों लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष में से एक थे। अठारह सौ तिरानवे से चौरानवे ईस्वी में अपने लेख में उन्होंने कहा था कि कांग्रेस श्रमिक वर्ग से दूर, श्रमिक वर्ग से दूर है, याद रखना है दोस्तों, और पूर्णतया असफल रही है, पूर्णतया असफल रही है तथा इसकी शासकों के अप्रसन्न होने के भय से स्पष्ट न कहने की नीति को उन्होंने कायरता की संज्ञा दी है। उनके अनुसार कांग्रेस क्षय रोग से मरने वाली, याद रखना है दोस्तों, कांग्रेस क्षय रोग से मरने वाली है, यह किसने कहा था? तो और ये कहा था दोस्तों अरविंदो घोष ने। वर्ष 1908 में मुस्लिम द्वारा मनिकतल्ला उद्यान में छापा मारकर जिन 34 लोगों को मार, अ, गिरफ्तार किया गया था उनमें अरविंद घोष भी थे दोस्तों। सभी के ऊपर अली, अलीपुर षड्यंत्र मामले के अंतर्गत मुकदमा चलाया गया था। तो ये भी पूछ सकता है दोस्तों कि अलीपुर षड्यंत्र मामले में, अ, किन पर मुकदमा चलाया गया था, तो उनमें एक नाम था दोस्तों अरविंद घोष। अरविंद घोष को एक वर्ष की सजा हुई, किंतु बाद में साक्ष्य के अभाव में उन्हें छोड़ दिया गया। कालांतर में क्रांतिकारी क्रियाकलापों से अलग होकर सन्यासी बन गए तथा पंडिचेरी चले गए। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन एक उग्रवादी था? तो याद रखना है दोस्तों कौन थे, तो बिपिन चंद्र जो पाल, अ, बिपिन चंद्र जो पाल थे दोस्तों वे एक उग्रवादी नेता थे।
नेक्स्ट है दोस्तों, राष्ट्रीय आंदोलन में निम्न में से किसको नरम दलीय के तौर पर नहीं जाना जाता? तो याद रखना है दोस्तों, बाल गंगाधर तिलक को नरम दलीय के तौर पर नहीं जाना जाता है। नेक्स्ट है, शेरे पंजाब के नाम से इनमें से कौन मशहूर थे? तो याद रखना है दोस्तों, लाला लाजपत जो राय थे दोस्तों, उन्हें शेरे पंजाब कहा जाता था। नेक्स्ट है दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट, तो लाला लाजपत राय शेरे पंजाब के नाम से जाने जाते थे। ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में गरम दल के नेता तथा पंजाब के प्रतिनिधि थे। इन्हें पंजाब केसरी भी कहा जाता है दोस्तों। तो ये पॉइंट्स भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कांग्रेस में उदारवादियों से जुड़ा नहीं था? तो याद रखना है दोस्तों, लाला लाजपत जो राय थे वो उदारवादियों उदारवादी यानी ये गरम दल के नेता थे, न कि उदारवादी नेता थे दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, लाला लाजपत राय। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्न में से किस एक को लाला लाजपत राय ने अपना राजनीतिक गुरु माना था? तो किसने माना था दोस्तों? तो मैजनी को जो है दोस्तों लाला लाजपत राय ने अपना राजनीतिक गुरु माना था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। इंपॉर्टेंट सवाल है ये भी दोस्तों, याद रखेंगे। तो लाला लाजपत राय ने इटली के क्रांतिकारी यानी राष्ट्रपिता मैजिनी के जीवन वृत्त को पढ़ने के बाद उन्हें अपना राजनीतिक गुरु माना तथा बाद में उन्होंने मैजिनी की उत्कृष्ट रचना द ड्यूटीज ऑफ मैन का उर्दू में भी अनुवाद किया था दोस्तों। नेक्स्ट है, उन्होंने मैजनी, देखिए दोस्तों सवाल भी पूछा गया, उन्होंने मैजनी, गैरीबॉल्डी, शिवाजी तथा श्री कृष्ण की जीवनी लिखी। वे अमेरिका में कुछ समय के लिए रहे तथा वे केंद्रीय सभा के सदस्य भी निर्वाचित हुए वे थे। तो वे थे दोस्तों लाला लाजपत राय। तो पंजाब केसरी के नाम से प्रसिद्ध भारतीय स्वतंत्रता सेनानी लाला लाजपत राय 1907 में छह माह के निर्वासन के दौरान कुछ समय के लिए अमेरिका में रहे और प्रथम विश्व युद्ध के दौरान वापस लौटे। राजनीतिक के साथ साथ वे वह ओजस्वी लेखक भी थे। उन्होंने भगवान श्री कृष्ण, शिवाजी, स्वामी दयानंद सरस्वती, मैजनी और गैरीबॉल्डी की संक्षिप्त जीवनियां भी लिखी। अनहैप्पी इंडिया और the story of my deportation उनकी महत्वपूर्ण रचना है। याद रखना है दोस्तों, unhappy India, the story of my deportation इनकी प्रमुख रचना है लाला लाजपत राय की। नेक्स्ट, निम्न में से कौन मध्यम मार्गी नहीं था? तो याद रखना है दोस्तों, बाल गंगाजर गंगाजर गंगाधर जो तिलक थे दोस्तों, वे मध्यम मार्गी नहीं थे। तो राइट आंसर हो जाएगा बी। तो कांग्रेस की प्रारंभिक उदारवादी अथवा मध्यम मार्गी नीतियों से नौ राष्ट्रवादियों के रूप में प्रसिद्ध लाल बाल पाल का मोह भंग हो गया। बाल गंगाधर तिलक इस नई विचारधारा के अग्रदूत थे। वे मध्यम मार्गी न होकर उग्र नीतियों के समर्थक थे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक स्वदेशी के समर्थक थे? तो याद रखना है दोस्तों, स्वदेशी के समर्थक कौन थे? तो अरविंदो घोष थे दोस्तों।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं दोस्तों। तो बंगाल के विभाजन के विरोध में चलाए गए स्वदेशी आंदोलन के के अरविंद घोष प्रमुख नेता थे। इस आंदोलन के अन्य प्रमुख नेता कौन कौन से थे दोस्तों? तो लाला लाजपत राय पंजाब से, बाल गंगाधर तिलक महाराष्ट्र और बिपिन चंद्र पाल कहाँ से थे दोस्तों? तो बंगाल से। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय अशांति के जनक के रूप में जाना जाता है? तो याद रखना है दोस्तों लोकमान्य तिलक। बाल गंगाधर जो तिलक को है दोस्तों भारतीय अशांति का क्या माना जाता है दोस्तों? जनक माना जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी लोकमान्य तिलक। तो तिलक सेवा और बलिदान में विश्वास करते थे और उनमें सरकार की सत्ता को चुनौती देने का साहस था। यह उन्हीं के प्रयत्नों का परिणाम था कि कांग्रेस सरकार की प्रशंसा करने वाली संस्था से बदलकर सरकार की आलोचक संस्था बन गई। एंग्लो इंडियन नौकरशाही उन्हें विद्रोही समझती थी। सर वैलेंटाइन सिरोल ने उन्हें भारत में अशांति का जन्मदाता कहा था। याद रखना है, यह भी पूछ सकता है सवाल आपसे। तिलक सिरोल पर मा-, मानहानि का मुकदमा चलाने के उद्देश्य से इंग्लैंड गए थे। यद्यपि वे मुकदमा हार गए किंतु इसका उचित प्रभाव हुआ। नेक्स्ट है, बाल गंगाधर तिलक को किसने अशांति का जनक कहा? तो देखिए दोस्तों सवाल भी पूछ चुका है। वैलेंटाइन सिरोल ने जो है दोस्तों अशांति का जनक कहा था बाल गंगाधर तिलक को। नेक्स्ट है दोस्तों, किसने कहा था तिलक भारतीय अशांति के जनक है? तो यह कहा था दोस्तों सिरोल ने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय शांति का जनक कहा गया है? तो याद रखना दोस्तों बाल गंगाधर तिलक को भारतीय शांति का जनक कहा गया और यह किसने कहा था दोस्तों? तो वैलेंटाइन सिरोल ने। नेक्स्ट है दोस्तों, बाल गंगाधर तिलक को सजा के पश्चात निम्नलिखित में से किसने दया की वकालत की थी और कहा था संस्कृत के एक विद्वान के रूप में तिलक में मेरी दिलचस्पी है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, किसने कहा था मैं भी नहीं जानता, देख लेता हूं दोस्तों। तो यह कहा था दोस्तों किसने? तो याद रखेंगे दोस्तों मैक्स मूलर ने यह बात कही थी दोस्तों, याद रखना है। bpsc 68 bpsc देने जा रहे हैं दोस्तों, अगर फरवरी में एग्जाम उसका है तो ये ऐसे स्टेटमेंट को आप ध्यान में रखेंगे दोस्तों। मैक्स मूलर ने यह बात कही थी बाल गंगाधर तिलक के विषय में। तो बाल गंगाधर तिलक को सजा सुनाए जाने के पश्चात प्रसिद्ध विद्वान मैक्स मूलर ने दया की वकालत करते हुए कहा था कि संस्कृत के एक विद्वान के रूप में तिलक में मेरी दिलचस्पी है। नेक्स्ट है, बाल गंगाधर तिलक लोकमान्य तिलक के नाम से जाना जाने लगे जब, तो कब जाने, जा, जाने जाने लगे दोस्तों? याद रखना है ये सिक्सटी फोर्थ बीपीएससी में पूछा गया, इसका राइट आंसर ई दे रहा है। तो आंसर देखते हैं दोस्तों। तो ब्रिटिश सरकार ने बाल गंगाधर तिलक को पुणे के असिस्टेंट कलेक्टर यानी रैंड की हत्या के मामले में अभियुक्त बनाया। तिलक को दोषी पाया गया और उन्हें 18 माह के कठोर कारावास की सजा सुनाई गई। जब वे जेल से बाहर आए तो वे एक राष्ट्रीय नायक यानी नेशनल हीरो के रूप में उभरे। इस तरह किसी एक घटना नहीं बल्कि अनेक राष्ट्रवादी कार्य, कार्यों के बाद तिलक को लोकमान्य की उपाधि दी गई थी दोस्तों। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर दिया गया है क्या दोस्तों? तो ई।
नेक्स्ट है, 1908 में 6 वर्ष के कारावास की सजा स्वतंत्रता संग्राम के किस उग्रवादी नेता को दी गई थी? तो वे थे दोस्तों बाल गंगाधर तिलक। तो वर्ष 1908 में बाल गंगाधर तिलक को केसरी में प्रकाशित लेखों के आधार पर राजद्रोह का मुकदमा चलाकर 6 वर्ष के कारावास की सजा देकर मांडले जेल का कर दिया दोस्तों, यानी बर्मा के मांडले जेल में भेज दिया गया था। तो याद रखेंगे कहाँ पर भेजा गया था, तो बर्मा के मांडले जेल में। नेक्स्ट है 1908 में बाल गंगाधर तिलक को जेल हुई, तो कितने माह के, वर्ष के लिए दोस्तों? तो 6 वर्ष के लिए हुआ। तो ये भी सवाल पूछा गया कितने वर्ष के लिए हुआ, तो 6 वर्ष के लिए हुआ। नेक्स्ट है, भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के प्रारंभिक दौर में उग्रवादी विचारधारा को निम्नलिखित में से कौन सा एक निरूपित करता है? तो याद रखना है दोस्तों, उग्रवादी विचारधारा को निम्नलिखित में से कौन सा एक निरूपित करता है? तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है कि संवैधानिक साधनों एवं याचिकाओं के स्थान पर आक्रामक साधनों से स्वशासन प्राप्त करना था। राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो बी होगा। तो जहां उदारवादी दल संवैधानिक आंदोलनों में, अंग्रेजों की न्यायप्रियता में, वार्षिक सम्मेलनों में भाषण देने में, प्रस्ताव पारित करने में और इंग्लैंड में शिष्टमंडल भेजने में विश्वास करता था, वहीं दूसरी ओर उग्रवादी दल आक्रामक प्रतिरोधों में, सामूहिक आंदोलनों में तथा आत्म बलिदानों के लिए दृढ़ निश्चय में विश्वास करता था। इसके लिए स्वराज का अर्थ विदेशी नियंत्रण से पूर्ण स्वतंत्रता था, जबकि उदारवादी दल के स्वराज का अर्थ क्या था दोस्तों? साम्राज्य के अंतर्गत औपनिवेशिक स्वशासन था दोस्तों। नेक्स्ट है, भारतीय मुसलमान सामान्य रूप से उग्रवादी आंदोलन की ओर आकर्षित नहीं हुए, इसका कारण क्या था दोस्तों? याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट सवाल है। इसका कारण क्या था? तो इसका कारण था दोस्तों उग्रवादियों की हिंदू अतीत का राग आलापने की जो नीति थी दोस्तों, वही इसका मुख्य कारण था। राइट आंसर हो जाएगा डी। तो भारतीय मुसलमान समान रूप से उग्रवादी आंदोलन की ओर आकर्षित नहीं हुए क्योंकि उग्रवादी नेता हिंदू अतीत को वापस लाने की बात करते थे। अरविंद घोष ने कहा, अरविंद घोष ने कहा था, स्वतंत्रता हमारे जीवन का उद्देश्य है और हिंदू धर्म ही हमारे इस उद्देश्य की पूर्ति करेगा। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, स्टेटमेंट याद रखेंगे, पूछ सकता है सवाल। राष्ट्रीयता एक धर्म है और वह ईश्वर की देन है दोस्तों। तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट है, आपको याद रखना है ये स्टेटमेंट दोस्तों, सॉरी एक ही स्टेटमेंट है दोस्तों, ये स्टेटमेंट आपको ध्यान में रखना है बीपीएससी अगर देने जा रहे हैं तो। नेक्स्ट है कथन कारण से रिलेटेड दोस्तों सवाल। कथन है बाल गंगाधर तिलक सांप्रदायिकतावादी थे और कारण इसका दिया गया कि उन्होंने धर्म का राजनैतिक अस्त्र के रूप में प्रयोग किया था। तो ए सही है दोस्तों, किंतु आर गलत है, यानी बाल गंगाधर तिलक एक सांप्रदायिकतावादी थे, सही है, लेकिन उन्होंने धर्म का राजनैतिक अस्त्र के रूप में प्रयोग किया था, यह बात बिल्कुल गलत है। राइट आंसर हो जाएगा डी। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। तो प्रश्नगत कथनों में कारण, कारण कथन और कारण में ए गलत है किंतु आर सही, सॉरी।
यहाँ क्या था, डी ए गलत है, सॉरी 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 दोस्तों, यहाँ पर जो है बाल गंगाधर तिलक सांप्रदायिकतावादी थे, यह बात बिल्कुल गलत है दोस्तों, सांप्रदायिकतावादी वे नहीं थे। उन्होंने धर्म का राजनीतिक अस्त्र के रूप में प्रयोग किया था, यह बात बिल्कुल सही है, यानी कथन गलत है लेकिन कारण सही दिया गया दोस्तों। रीजन देखते हैं तो तिलक सांप्रदायिकतावादी नहीं थे, याद रखना। वे प्रथम राष्ट्रवादी नेता था जिन्होंने जनता के निकट का संबंध स्थापित करने का प्रयत्न किया था और इस दृष्टि से वे महात्मा गांधी के अग्रगामी थे। इस उद्देश्य से उन्होंने अखाड़े, लाठी क्लब, गौ हत्या विरोध सभाएं स्थापित की। उन्होंने महाराष्ट्र में शिवाजी महोत्सव तथा गणपति पर्व आरंभ किए ताकि जनता में राष्ट्र सेवा की भावना जागे। इस प्रकार उन्होंने धर्म का राजनीतिक अस्त्र के रूप में तो प्रयोग किया था, परंतु उसका उद्देश्य सांप्रदायिकता नहीं बल्कि जन जागरण था। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र में गणपति पर्व का श्री गणेश किसने किया था? इंपॉर्टेंट सवाल है, बाल गंगाधर तिलक ने। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में से किससे ने महाराष्ट्र के गणपति उत्सव का कायाकल्प किया कि वह एक राष्ट्रीय उत्सव है हो गया और उसका स्वरूप राजनीतिक हो गया? तो वे कौन थे दोस्तों? तो बाल गंगाधर तिलक थे। तो राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी के साथ निम्न मुसलमानों में से किसने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी? तो <laughs> इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, तो शौकत अली ने जो है दोस्तों बाल गंगाधर तिलक की जो है दोस्तों अर्थी उठाई थी। ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखेंगे दोस्तों, मैं भी नहीं जानता था, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है ये। तो याद रखना, बाल गंगाधर तिलक की 1 अगस्त 1920 ईस्वी को मृत्यु के बाद उनकी अर्थी को महात्मा गांधी के साथ मौलाना शौकत अली तथा डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू ने उठाया था। मौलाना हसरत मोहानी ने उस समय शोक गीत पढ़ा था दोस्तों, याद रखना है। सभी के सभी जो यहाँ पर कैरेक्टर दिए गए हैं दोस्तों, व्यक्ति दिए गए हैं, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये सारे के सारे व्यक्ति। और लगता है ये आज के हमारे डिस्कशन का लास्ट ही सवाल था दोस्तों। तो दोस्तों ये थी हमारी आज के डिस्कशन। यह डिस्कशन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं दोस्तों। अगर वीडियो में कोई त्रुटि रह गई हो दोस्तों तो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Thank you.